हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको बताऊंगा होटल और रेस्टोरेंट में vegetable hot and sour soup कैसे बनाया जाता है। आप इस soup को सिर्फ और सिर्फ 10 से 15 मिनट में घर पर भी बना सकते हैं। तो चलिए recipe शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको थोड़ी सी सब्जियां चाहिए होंगी। यहाँ पे मैंने बीन्स ली है, पत्ता गोभी और इसके साथ में एक गाजर का यूज़ करेंगे। mushroom है आपके पास 2 से 3 mushroom डाल सकते हैं, थोड़ी सी broccoli और तीनों प्रकार की मैंने शिमला मिर्च ली है। तो सबसे पहले कटिंग करना बहुत ही मुश्किल लगता है हमें, तो कटिंग करने का तरीका बताता हूँ मैं आपको। पत्ता गोभी को आपने सबसे पहले इस तरह से लंबा लंबा काट लेना है। जो hot and sour soup बनाया जाता है ना, उसमें वैसे इस तरह की लंबी लंबी कटिंग का यूज़ किया जाता है, बट आप इनको ना बारीक काट के भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से आप पत्ता गोभी को चॉप कर लीजिए। अब गाजर कटिंग करने में बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है, तो गाजर को आपने देखिए इस तरह से पकड़ना है। सबसे पहले आप इसको स्लाइस काट लीजिए इस तरह से। जैसे हम गाजर को सैलेड के लिए काटते हैं ना, उस तरह से आपने गाजर को काट लेना है। और इसके बाद सारी गाजर को इकट्ठा करके पकड़िए और के देखिए इस तरह से आप गाजर को जूलियन काट लीजिए। और जूलियन काटने के बाद आपने गाजर को इकट्ठा करके पकड़ना है और इस तरह से आपने गाजर को चॉप कर लेना है। आप इन सब्जियों को कटिंग करके ना स्टोर करके भी रख सकते हैं 3 से 4 दिन तक फ्रिज में। जब भी आपने soup बनाना हो थोड़ी सी कटिंग लीजिए और उससे इंस्टेंट soup बना सकते हैं। और जो बीन्स है उसको आपने वन बाई टू करना है और इकट्ठा करके इस तरह से ना फाइन चॉप कर लीजिए। बीन्स को आपने थोड़ा सा बारीक काटना है और जो शिमला मिर्च है इसको आपने देखिए इस तरह से जूलियन काटना है। जब आप कटिंग करते हैं नाइफ आपका थोड़ा सा तेज होना चाहिए, उसमें अच्छी धार होनी चाहिए। और जो रेड येलो शिमला मिर्च है उसको भी मैंने जूलियन काट लिया है, इकट्ठा करके पकड़ेंगे और इस तरह से आप शिमला मिर्च को भी काट लीजिए। और अगर आपको शिमला मिर्च का फ्लेवर अच्छा नहीं लगता है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। और mushroom है, इसकी जो डंठल है ना आगे से आपने थोड़ी सी काट देनी है और mushroom को ना अच्छी तरह से धो भी लेना है। धोने के बाद आपने mushroom को लंबा लंबा काटना है और इसके बाद आप mushroom को जूलियन काट लीजिए। ये जो hot and sour soup है ना, इसका यूज़ आप सर्दियों में ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हैं। वो क्यों, सर्दियों में ज़्यादातर हमें ना कभी खांसी जुकाम चला रहता है, तो जब भी आपको सर्दी खांसी जुकाम हो तो आप इस soup को पीजिए, आपका गला एकदम ठीक हो जाएगा। और जो अदरक है, अदरक को आपने छील लेना है, पहले ऊपर का छिलका हटा देना है और इसको लंबा लंबा काटना है। इसके बाद जूलियन कटिंग कीजिए और अदरक को भी चॉप कर लीजिए। तो ये जितनी भी हमने सब्जियों का यूज़ किया है सारी विटामिन से भरपूर होती हैं और काफ़ी हेल्दी भी होती हैं। साथ में हम हरी मिर्च भी ऐड करेंगे। hot and sour soup है, थोड़ा सा चटपटा होना भी ज़रूरी है। तो 2 हरी मिर्च ली है, उसको मैंने बारीक काट लिया है। देखिए अब यहाँ मैंने चाइनीज़ बोक ली है, थोड़ा सा oil ऐड करेंगे, बिल्कुल थोड़ा सा, ताकि हम तड़के में सब्जियों को थोड़ा सा पका सकें। तड़के में सब्जियों को थोड़ा सा पकाएंगे, उससे सब्जियों का कच्चा टेस्ट नहीं आता है। 2 छोटे चम्मच आपने बारीक कटा हुआ लहसुन ऐड करना है, साथ में आप इसमें अदरक और हरी मिर्च भी डाल दीजिए। गैस की फ्लेम आपने मीडियम टू हाई रखनी है और मीडियम टू हाई फ्लेम में अदरक और लहसुन को आप पका लीजिए। अदरक लहसुन को थोड़ा सा पका लेंगे, अच्छा soup में फ्लेवर आएगा।
तो ये देखिए अदरक लहसुन पक चुका है। इसके बाद आपने सारी की सारी सब्जियां इकट्ठी करके डाल देनी है। यहाँ पे डालना चाहें आप इसमें थोड़ा सा प्याज भी डाल सकते हैं। फिर से गैस की फ्लेम हाई करेंगे और हाई फ्लेम में आपने सब्जियों को सिर्फ और सिर्फ 30 सेकंड तक पकाना है। यहाँ पे ज़्यादा भूनना नहीं है। 30 सेकंड तक आप सब्जियों को पका लेंगे ना, इनका जो बाहर का कलर है थोड़ा सा चेंज हो जाएगा और सब्जियों में जो कच्चा टेस्ट होता है वो भी ख़त्म हो जाएगा। इसके बाद आपने इसमें पानी ऐड कर देना है। अगर आपके वेजिटेबल स्टॉक हो तो आप वेजिटेबल स्टॉक का यूज़ भी कर सकते हैं, बट इतनी सारी सब्जियों का यूज़ किया हमने soup को बनाने के लिए तो आपको यहाँ पे स्टॉक की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। और गैस की फ्लेम आपने ना हाई कर देनी है ताकि सब्जियों में जल्दी से बॉयल आ जाए। इसके बाद आप इसमें नमक ऐड कीजिए, एक छोटा चम्मच भर के डाल दिया मैंने नमक का। एक छोटा चम्मच हम इसमें aromate powder ऐड करेंगे। aromate powder जो है सब्जियों का एक पाउडर होता है, बट इसमें थोड़ा सा एमएसजी मिक्स किया जाता है। एक छोटा चम्मच आपने इसमें black pepper crush ऐड करना है, साथ में आपने इसमें dark soya sauce ऐड करनी है। तो दो छोटे चम्मच भर के आप इसमें dark soya sauce डाल दीजिए और एक बड़ा चम्मच आपने इसमें वाइट vinegar ऐड करना है। अगर आपके पास vinegar ना हो, जब आपका soup बन जाएगा उस टाइम में आप इसमें नींबू का रस डाल सकते हैं। और एक छोटा चम्मच आप इसमें चिल्ली सॉस ऐड कर दीजिए। तो यहाँ पे मैंने चिल्ली पेस्ट का यूज़ किया है, बट आप रेड चिल्ली सॉस का यूज़ कर सकते हैं soup को बनाने के लिए। और अच्छी तरह से सीजनिंग को भी मिक्स कर लेते हैं soup के साथ में। और एक बात, अगर आपके पास aromate powder ना हो आप उसको स्किप कर सकते हैं, उसके बिना भी soup को बना सकते हैं। अब एक बार आपने soup को ना टेस्ट कर लेना है। अगर आपको इसमें कुछ कम लगे, मुझे नमक कम लग रहा था तो आधा चम्मच मैंने नमक का और ऐड कर दिया है और इसको भी मिक्स कर लेते हैं। अब आपने यहाँ पे सब्जियों को कितनी देर बॉईल करना है, सिर्फ आपने 4 से 5 मिनट तक सब्जियों को बॉईल करना है। इतनी देर में सब्जियां ना अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाती हैं। अभी आपने देखा होगा होटल और रेस्टोरेंट में जो soup है काफ़ी थिक होता है, तो इसको हम थिक कैसे करते हैं, दो छोटे चम्मच भर के आपने corn flour लेना है, थोड़ा सा पानी डालना है आपने उसमें और अच्छी तरह से पानी के साथ corn flour को मिक्स कर लेना है। इस तरह से देखिए स्लरी बना लेनी है और soup अच्छी तरह से देखिए यहाँ पे उबल रहा है। इसके बाद आपने थोड़ा थोड़ा करके उबलते हुए soup में corn flour डाल देना है और जल्दी से आपने corn flour को मिक्स भी कर लेना है। जो बचा हुआ corn flour था उसको भी आप इसमें मिक्स कर लीजिए। अगर आप पतला soup पीना पसंद करते हैं तो इसकी थिकनेस आप कम कर सकते हैं। लास्ट में आपने इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज ऐड कर देना है और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये हमारा रेस्टोरेंट स्टाइल जो है hot and sour soup बनके तैयार हो चुका है। अगर आपको कभी भी सर्दी खांसी हो ना, आप इस soup को पी के देखिए, आपका गला एकदम साफ हो जाएगा। वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.